आज इद है और इस मौके पर बिहार के मौसम में बदलाव देखने को मिलने वाला है जी हाँ, बिहार के साथ जिलों में आज तेज हवा और बिजली चमकने के साथ बारिश होने की संभावना है पटनास्थित मौसम विज्ञान केंद्र के विज्ञानिक कुमार गौरव के अनुसार आने वाले पांच दिनों के दोरान दिन के तापमान में 2-3 डिग्री सेल्शियस की बड़ोत्री होने की संभावना है आज रोहतास और अंगाबाद गया नवादा जमूई और बांका में तेज हवा चलने की संभावना है जिसकी रफतार 30-40 किलोमीटर प्रतिगंटा रहेगी इसके साथ ही इन जिलों में मेक करचन के साथ बिचली चमकेगी और हलकी पारिश होने की संभावना है वहीं बिहार मौसम सेवा केंदर के आकड़े बताते हैं की 13 और 14 अप्रेल के दोरान सीवान, सारन, पटना, अर्वल, जहनाबाद, नालंदा, नवादा, औरंगाबाद, गया, शेकपुरा, लखी सराय, मुंगेर और बांका जिलों के भागों में हीट वेव जैसी स्थिती रहने की संभावना है, हाला कि तापमान में बड़ोतरी और हीट वेव की आशंका के कारण लोगों को सतर्क रहने की आविशकता है, इस समय में जल्स अंडरक्षन और गर्मी से बचाव के उपाए करना महत पुपून भी है, आपको बता दे कि आने वाले पांच दिनों में दिन के तापमान में दो से तीन डिक्री सेल्शेस की बड़ोतरी होने की संभावना है, बिहार के कुछ जिलों में ऊशर लहर की स्थिती रहने की संभावना भी जताई गई है, इसलिए लोगों को गर्मी से बचाव के उपाए, कन्ये और बारिश और तेज हवा के दोरान सा आपधानी बरतने की सला दी गई है, उकलीटीन पटना से सचिधानन की रिपोर्ट